एक बार की बात है, अफ्रीकी savannah के मध्य में लियो नाम का एक राजसी शेर रहता था। लियो कोई साधारण शेर नहीं था, वह अपनी बुद्धिमत्ता और दयालुता के लिए जाने जाते थे। उन्होंने जानवरों के साम्राज्य पर निष्पक्षता और न्याय के साथ शासन किया और यह सुनिश्चित किया कि सभी प्राणी, बड़े और छोटे, एक साथ सद्भाव से रहें। पास के एक गांव में बच्चों का एक समूह था जो जंगल की खोज करना पसंद करते थे। उन्होंने लियो की दयालुता और बहादुरी के किस्से सुने थे और वे उससे मिलने के लिए उत्सुक थे। एक दिन बच्चों ने पौराणिक शेर को खोजने के लिए यात्रा पर निकलने का फैसला किया। जैसे ही वे विशाल savannah में गए, बच्चों को विभिन्न चुनौतियों और बाधाओं का सामना करना पड़ा। उन्होंने नदियां पार की, पहाड़ियों पर चढ़े और घने जंगलों को पार किया। रास्ते में उन्होंने एक दूसरे की मदद की और teamwork और दोस्ती के बारे में महत्वपूर्ण सबक सीखे। अंततः कई दिनों की यात्रा के बाद बच्चे जानवरों के साम्राज्य के केंद्र में पहुंच गए, जहां लियो की राजसी मांद स्थित थी। शेर ने उनके आगमन को भांपते हुए गर्मजोशी और धीमी दहाड़ के साथ उनका स्वागत किया। आपका स्वागत है, युवा यात्रियों, लियो ने कहा। उसकी गहरी आवाज हवा में गूंज रही थी। क्या चीज तुम्हें मेरे राज्य में लाती है? शानदार शेर से आश्चर्यचकित होकर बच्चों ने बताया कि उन्होंने उसकी बुद्धिमत्ता और दयालुता के बारे में सुना है और उससे सीखना चाहते हैं। उनकी जिज्ञासा से प्रसन्न होकर लियो ने अपना ज्ञान बच्चों के साथ साझा करने का निर्णय लिया। उन्होंने मतभेदों की परवाह किए बिना सभी जीवित प्राणियों को समझने और उनका सम्मान करने के महत्व के बारे में बात की। उन्होंने सामंजस्यपूर्ण विश्व के निर्माण में करुणा और सहानुभूति के मूल्य पर जोर दिया। जैसे जैसे दिन बीतते गए, लियो बच्चों के लिए गुरु बन गए। उन्होंने उन्हें प्रकृति के नाजुक संतुलन और सभी जीवित चीजों के अंतर संबंध के बारे में सिखाया। बदले में बच्चों ने अपने गांव की कहानियां और अपनी यात्रा के दौरान सीखे गए सबक साझा किए। एक दिन savannah में भयंकर सूखा पड़ा, जिससे भोजन और पानी की कमी हो गई। राज्य में जानवरों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ा और लियो को पता था कि उसे कार्रवाई करने की जरूरत है। बच्चों की मदद से उन्होंने जल स्रोतों को खोजने और जानवरों के बीच भोजन वितरित करने के लिए एक सामूहिक प्रयास का आयोजन किया। बच्चों की करुणा और दृढ़ संकल्प ने पूरे पशु साम्राज्य को चुनौतियों पर काबू पाने के लिए मिलकर काम करने के लिए प्रेरित किया। अपने साझा अनुभवों के माध्यम से बच्चों और लियो ने एक गहरा बंधन बनाया। अपने साथ बिताए समय के दौरान उन्होंने जो सबक सीखा, वह उनके साथ तब भी बना रहा जब वे अपने गांव लौट आए और एकता और करुणा का संदेश फैलाया।
और इस तरह लियो, बुद्धिमान शेर और बच्चों की कहानी एक किंवदंती बन गई, जो पीढ़ियों से चली आ रही है। यह एक अनुस्मारक के रूप में कार्य करता है कि प्रतिकूल परिस्थितियों में भी दया, समझ और सहयोग एक ऐसी दुनिया बना सकते हैं, जहां सभी प्राणी शांति से एक साथ रह सकते हैं।